अगर आप कंस्ट्रक्शन का बिजनेस करना चाहते हैं या फिर contractor बनना चाहते हैं, ठेकेदार बनना चाहते हैं, तो ये बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आपके पास कुछ नॉलेज होना चाहिए और कुछ टिप्स इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ जो कि आपको सफल बना सकते हैं। कंस्ट्रक्शन बिजनेस थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन इसमें थोड़ा हार्ड वर्क किया जाए और हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी किया जाए तो आपको बहुत जल्दी इसमें सफलता मिल सकती है। कंस्ट्रक्शन का बिजनेस हर कोई स्टार्ट तो करता है, लेकिन उसमें सफल नहीं हो पाता है। उसके क्या रीज़न होते हैं, ऐसी कौन-कौन सी बातें होती है जो आपको ध्यान रखनी होती है। अगर आप सिविल contractor बनना चाहते हैं या फिर छोटे contractor बनना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा देखिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना फ्रेंड्स, और चैनल को subscribe कर देना। तो फर्स्ट पॉइंट आता है हमारा, तो फर्स्ट पॉइंट आता है क्वालिटी को ख़राब नहीं होने दें। अगर आप चाहते हैं कि बिजनेस हमेशा बढ़ता ही रहे तो क्वालिटी को कभी ख़राब नहीं होने देना चाहिए। कई बार कंस्ट्रक्शन बिजनेस की शुरुआत में लोग चीज़ों को शुरुआत में अच्छा रखते हैं, लेकिन दो से तीन साल बाद क्वालिटी को ख़राब कर देते हैं, जिसकी वजह से आपका बिजनेस डूब जाता है। स्टार्टिंग आप में आपको कोई सा भी प्रोजेक्ट मिला है तो वहाँ पर छोटी-छोटी बातों को ध्यान देना चाहिए। अगर वहाँ पर आप छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान नहीं देंगे और बाद में जो आपके क्लाइंट को पता चलता है तो आपकी इमेज को प्रभाव पड़ता है, क्योंकि उसके थ्रू आपको बहुत सारे प्रोजेक्ट मिल सकते हैं। साइट पर कोई भी मिस्टेक होती है तो उसे सुधार करने की कोशिश करें, ना कि उसको रफा दफा करने की कोशिश करें। बहुत सारे ऐसे contractor होते हैं जो कोई भी मिस्टेक होने पर उसे छुपा देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ऐसे बिजनेस पर प्रभाव पड़ता है। कस्टमर को प्राथमिकता दें। एक खुश और संतुष्ट ग्राहक किसी भी बिजनेस की ग्रोथ करने के लिए एक बुनियाद माना जाता है। कंस्ट्रक्शन बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए आपको कस्टमर को खुश रखना पड़ेगा। अगर आप कंस्ट्रक्शन बिजनेस की शुरुआत कर रहे हैं तो प्रोजेक्ट में एक क्लीननेस रखना बहुत ज़रूरी होता है, तभी ग्राहक खुश होगा। अगर आपका एक क्लाइंट खुश है तो उसके थ्रू मार्केटिंग हो जाती है और उसके थ्रू आपको बहुत सारे प्रोजेक्ट भी मिल सकते हैं। छोटा हो या बड़ा बिजनेस हो, आपको मार्केटिंग तो करनी पड़ेगी। आज का दौर ऑनलाइन का प्लेटफॉर्म है, तो कंस्ट्रक्शन बिजनेस में भी यही लागू होता है। अगर आप अपने बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो एक अपनी वेबसाइट बना सकते हैं। आप अब तक जिन प्रोजेक्ट में काम किया है उसकी जानकारी वहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। बाकी अकाउंट्स आप बना सकते हैं, वहाँ पर आपके वीडियोस फ़ोटोज़ अपलोड करके वहाँ पर आप अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन भी दे सकते हैं, अपने मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, सारी जानकारी आप वहाँ पर दे सकते हैं। तो उनके थ्रू भी आपकी मार्केटिंग होगी और आपको वहाँ पर प्रोजेक्ट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कंस्ट्रक्शन बिजनेस में पैसा तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन स्टार्टिंग में आप किसी contractor के साथ काम कर सकते हैं, वहाँ पर समझ सकते हैं और इसके बाद में अपने एरिया वाइज वहाँ पर लोकल में अपने प्रोजेक्ट ले सकते हैं और धीरे-धीरे आप अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं। और अगर आप छोटे से बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो आपको अनुभव होगा और अनुभव से आप बड़े बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। आपके जैसे जैसे आपकी रिलेशनशिप बनती जाएगी, आपको प्रोजेक्ट मिलते जाएंगे, आपको अनुभव होता जाएगा, उस हिसाब से आप अपने बिजनेस को आगे तक लेके जा सकते हैं। इसलिए कम बजट में स्टार्ट करना चाहिए। अगर आप वहाँ पर सक्सेस नहीं होते हैं तो आपको ज़्यादा नुकसान का सामना नहीं करना पड़ेगा। लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, अपने बिजनेस की जानकारी होना चाहिए। अगर आपके बिजनेस में आपको नॉलेज नहीं है, आप किसी को देख के स्टार्ट करते हैं तो आप वहाँ पे सफल नहीं हो सकते हैं, क्योंकि कोई सा भी बिजनेस हो उसको आगे बढ़ाने के लिए आपको अच्छे से रिसर्च करनी होगी। लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि अपने बिजनेस की जानकारी होना चाहिए। कंस्ट्रक्शन बिजनेस हो या कोई सा भी बिजनेस हो, उसकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। बिजनेस को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाने के लिए आपको मार्केट की अच्छे से रिसर्च करनी होगी, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है।